मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबको जय मसीह की। Everything my Jesus YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, तो आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब प्रभु यीशु मसीह के मीठे और पवित्र नाम में आशीषित और आनंदित होंगे। तो दोस्तों, चलिए आज एक नया विषय लेकर के आया हूं और उस विषय का नाम है हर कामों को सफल होना चाहते हैं तो आपको ये दस वचन को प्रतिदिन रोज पढ़ें, रोज सुबह सुबह पढ़ें। उसके बाद है जो कोई काम पे जाएं, तब देखिए आपका परमेश्वर पिता है जो इस कामों में सफलता जरूर देंगे। तो दोस्तों, चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आपसे एक बात कहना चाहते हैं कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि जो भी हम आगे को नोटिफिकेशन भेजें वो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो दोस्तों, हम वचन में देखते हैं कि कौन वचन हमें पढ़ करके प्रतिदिन है जो परमेश्वर पिता के वचनों में चलना है और आगे बढ़ना है, हर कामों को परमेश्वर सफल करने के लिए कहते हैं। तो पहला वचन है नीति वचन सोलह के तीन पद, जिसमें कहता है कि अपने कामों को यहोवा पर डाल दे, इससे तेरी कल्पनाएं सिद्ध होगी। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, ये परमेश्वर का वचन कहता है कि जो भी आप काम करते हैं वो परमेश्वर पिता के चरणों में सौंप दें, उनके पास आप पहले है जो सौंप दें कि हाँ परमेश्वर पिता, हम इस कामों को करना चाहते हैं, आप इसमें सफलता दीजिए, तो वो है जो सिद्ध होगा, वो है जो सच में है जो वो आपको सफलता मिलेगा। हम दूसरा दो, दोस्तों देखते हैं दूसरा वचन जो है एक राजा अध्याय दो के तीन, उसमें परमेश्वर का वचन कहता है, और जो कुछ तेरे परमेश्वर यहोवा ने तुझे सौंपा है उसके रक्षा करके उसके मार्गों पर चला करना, और जैसा मूसा की व्यवस्था में लिखा है वैसा ही उसकी विधियों तथा आज्ञाओं और नियमों और चेतावनियों का पालन करते रहना, जिससे जो कुछ तू करे और जहाँ कहीं तू जाए उसमें तू सफल होए। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि सबसे पहले है कि हम जो भी काम करें उसे सौंपे, और वो है जो जो उस मार्ग पे हमें चलाए उस मार्गों पे हमें चलना है, और उसकी आज्ञाओं और विधियों पे हमें चलना है, नियमों को मानते रहना है, और जो कुछ हम आगे करेंगे उसमें हमें जो सफलता वो देगा और वो है जो सफल होएगा। इसलिए सबसे पहले हम उसको मार्गों पे चलेंगे तभी हर काम होगा। मेरे दोस्तों, आगे का वचन देखते हैं, लूका रचित सुसमाचार सोलह का दस, जिसमें परमेश्वर का वचन कहता है कि जो थोड़े से थोड़े में सच्चा है वह बहुत में भी सच्चा है, और जो थोड़े से थोड़े में अधर्मी है वह बहुत में भी अधर्मी है। इसलिए जब तुम अधर्म के धन से सच्चे न ठहरे तो सच्चा तुम्हें कौन सौंपेगा। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, सच में परमेश्वर के पास ये नहीं कि हमें पूरा मिलेगा तभी हम ईमानदारिता दिखाएंगे, नहीं, जितना हमें परमेश्वर दिया है, प्रभु दिया है, उतने में हमें सच्चा ठहरना है और ईमानदारी से है उनके संगति में आगे बढ़ना है, ताकि वो है जो परमेश्वर पिता हमें और बहुत सा धन और, और बहुत सा हमें बोझ दे, ताकि उसे हमें संभाल सके और आगे कर सके, और वो हमें सौंपेंगे भी, बहुत से कामों को सौंपेंगे। अगला वचन देखते हैं, वचन नंबर चार, यशायाह इकतालीस के दस, उसमें कहता है, मत डर क्योंकि मैं तेरे संग हूँ, इधर उधर मत ताक क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूँ, मैं तुझे दृढ़ करूँगा और तेरी सहायता करूँगा, अपने धर्ममय दाहिने हाथ से मैं तुझे संभाले रहूँगा। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, हमें डरना नहीं है। हमें परमेश्वर पिता कहते हैं कि तुम मत डर, मैं तेरे संग हूँ, इधर उधर मत ताक, मैं तेरा परमेश्वर हूँ। और वो कहते हैं कि मैं तेरी संभाले रहूँगा। संभालने रहने के लिए वो कहते हैं अपने धर्ममय हाथों से, दाहिने हाथ से संभालने के लिए बोलते हैं। इसलिए हमें परमेश्वर पिता के हमेशा उनके ऊपर विश्वास और भरोसा के साथ चलना है। वचन नंबर पाँच देखते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, उसमें है सत-, सत्रह अध्याय के सात पद, उसमें कहता है, धन्य है वह पुरुष जो यहोवा पर भरोसा रखता है, जिसने परमेश्वर को अपना आधार माना है। हालेलुया। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, परमेश्वर का वचन उसे धन्य कहता है जो परमेश्वर पर भरोसा रखता है और जीने का अपना आधार हर चीज़ को परमेश्वर के ऊपर सौंपता है और उन्हें अपना आधार के रूप में मानता है कि वही हमारा सब कुछ है, उसे है जो परमेश्वर पिता धन्य कहते हैं। अगला वचन देखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, वो है व्यवस्था विवरण आठ के अठारह। उसमें परमेश्वर का वचन कहता है, परंतु तू अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण रखना, क्योंकि वही है जो तुझे संपत्ति प्राप्त करने का सामर्थ्य इसलिए देता है कि जो वाचा उसने तेरे पूर्वजों से शपथ खाकर बांधी थी उसको पूरा करे, जैसा आज प्रकट है। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, हमेशा स्मरण करना है परमेश्वर पिता को, कोई भी काम करें उसमें स्मरण करके करें, क्योंकि वही है जो हम आपको संपत्ति देता है। और वो संपत्ति इसलिए देता है ताकि हम, अ, उसको है जे महिमा करें और उसके हर एक कामों में है जे हम अगुवाई करें। अगला वचन देखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों, वो भजन संहिता सैंतीस अध्याय के चार में है, यहोवा को अपने सुख का मूल्य जान और वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, अगर कुछ भी हम आपके जीवन में आनंदित हैं, सुख हैं और संपत्ति हर चीज़ हमारे आपके अंदर है, तो वो परमेश्वर को अपना सुख के आधार को जानना है। हमें ये नहीं सोचना है कि हम अपनी काबिलियत, अपने बुद्धि से ये चीज़ों को हासिल किया है। नहीं, हम जो भी हासिल किया है वो हमें परमेश्वर पिता ने दिया है। आज जो भी हम आनंदित हैं वो परमेश्वर पिता के इच्छा से हैं। इस तरह से उनकी महिमा करते रहें, क्योंकि यहाँ पे लिखा है कि अपने सुख का मूल्य जान और वह तेरे मनोरथों को पूरा करेगा। और जो भी हम आगे को सोचेंगे उसे पूरा करने के लिए वो परमेश्वर पिता कहते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगला वचन को देखते हैं। नीति वचन अध्याय तीन के एक से चार तक देखेंगे। उसमें वचन इस प्रकार से कहता है, हे मेरे पुत्र, मेरी शिक्षा को न भूलना, अपने हृदय में मेरी आज्ञाओं को रखे रहना, क्योंकि ऐसा करने से तेरी आयु बढ़ेगी और तू अधिक कुशल से रहेगा। कृपा और सच्चाई तुझसे अलग ना होने पाए, वरन उसको अपने गले का हार बनाना और अपनी हृदय रूपी पट्टियाओं पर लिखना, तो तू परमेश्वर और मनुष्य दोनों का अनुग्रह पाएगा, तू अति बुद्धिमान होगा। हालेलुया। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, जब हम परमेश्वर की शिक्षा को बांधते हैं और उनकी शिक्षाओं पे चलते हैं तो वो आयु भी बढ़ाते हैं और अति अति कुशल से भी रहने के लिए कहते हैं और कहते हैं कि अति बुद्धिमान भी होगा। तो हम आपको इस वचन को हमेशा पढ़ें और परमेश्वर की महिमा के लिए, अपने जीवन को बदलने के लिए आगे को हमेशा इसे याद करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। अगला वचन को हम देखते हैं, वो फिलिप्पियों के पुस्तक से है, अध्याय चार के सत्रह पद में है। उसमें इस प्रकार से लिखा है कि यह नहीं कि मैं दान चाहता हूँ, परंतु मैं ऐसा फल चाहता हूँ जो तुम्हारे लाभ के लिए बढ़ता जाए। हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, परमेश्वर पिता हम आपसे ऐसा फल चाहते हैं, हम आपसे ऐसा काम चाहते हैं जो हमेशा है जे हमारे लाभ के लिए, वो चाहते हैं कि हमेशा हम आगे को बढ़ते जाएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबके बीच में नौ गो वचन को मैंने दिया है और परमेश्वर पिता के अनुग्रह और दया से आप लोगों को बीच में आशीष भी मिला है। प्यारे दोस्तों, आप सबके बीच में मैं एक सवाल रखना चाहता हूं कि आप सब खुद comment करके लिखें कि दसवां वचन कौन होगा जो परमेश्वर पिता के काम, जो भी हम काम करते हैं उस कामों में सफलता के लिए। तो दसवां जो वचन है वो वचन को आप लोग comment में लिखें, जिससे प्रभु आप सबको आशीष करे। तो मेरे दो, मेरे प्यारे दोस्तों, इस बच-, वीडियो में बने रहने के लिए आपको हम कोटि-कोटि धन्यवाद करते हैं और प्रभु से प्रार्थना करते हैं कि जब भी आप इस वीडियो को देखें तो आपको परमेश्वर पिता घर परिवार में शांति आनंद से भर देवे और पूरे परिवार को आशीषित रखे और जो भी आप काम करें उस कामों में आपको सफलता मिले। तो आप सबको धन्यवाद अंत तक वीडियो देखने के लिए। आप सबको जय मसीह की। प्रभु आप सबको ढेर सारे आशीष करे। God bless you.